परिपरिमस से भागेंगे अत्यस्य की कथा हम लोग सुनेंगे किछ रोग की बारे में और उपमंद्यों की कथा सुनेंगे जिसे क्लिम बत्री टीवी सुनाते पर गे गिरिपती की नाम सिपुरान में सत्रुद्र सहिंता में लिखा गया है कि गिरिपती एक अलब आयू कम आयू के बच्चा था क्या था कम आयू के गिरिपती की पिता का नाम जो सानन्द मुनी थी और उनकी मां सुच्च मितां यहों मुनी जो थे सिवजी की बरे तपस्वी भगत थी क्या थे बखसा हरका गुमादी मस्कर को मस्कर को मस्कर को कर से लोगाई तो शिवजी के जो भगत थे वह भगत थे वह भगत क्या था जो कोद तपस्वी थे तब करने वारा बिना सिविके पुझापात के बिना सिद्के ध्यान के वैं बिना सिविके नमशिवाई महामंत्र के उचारण करते वे भोजन नहीं करते थे कौन वो मुनी चुत्मस्ति जो उसकी पत्नी थे उनका पत्नी भी बहुत सिर्जी के बगार दोनों दमपती मिल करके दोनों पती पत्नी मिल करके बिना सीविकेट पुजा के वे भोजन एक रती ही ने करते हैं जब ग्रेश्टी हो गई साधी हो गई आस्रम हुआ तो क्या होता है लोगों कि संतान ती जवलत है कि नहीं अभी शंतान नहीं होती तो उन्हों गाउन समाद में लोग ताना मारने लगते कि बांजी है अन्ना है यह है तो उनकी पत्ने ने प्रिपती से निवन्नन किया प्रत्थना किया कि है स्वामी आथ भगवान सीथ की वक्ति में लीन होते हैं वह पहुत सारे मन और तन जिना सिथ का यह उपीजनकर नहीं करते हैं कि एक बार हम आप से पुझते हैं कि हम जो ग्रेश्ट्री हैं हम जो आपके पत्नी हुई तो क्या मुझे संतान की जुबलत नहीं है क्या कहने लगा तो उनकी पत्ती मुझी ने कहने लगा कि संतान जब होगा समय होने में होई ही जाएगा क्या होगा समय होने पर होई ही जाएगा एक ऐसा है हुआ भगवान सीव ने उनका संतान बन करके परकट हो गए उनको दर्सन दिया और कहने लगा मैं सीम हूँ मेरे अश्ट भुला है मैं पांच मुख हैं मैं नंडी पर सवार हूँ मैं बैल पर मैं धमरू मैं जटा मैं माथी में गंगा की धार हैं मैं सर्वशक्ति विराजवान हूँ अऐसे चीज़ों को देखते लिए अधीक प्रश्ट कहा की स्वामी मैं आख की पूला को हरोज करते मेरी पत्री की एक मन की द्रिश्टा हैं की एक संतान की जुरत हैं तो संतान तुम्हारे जैसी हो और तुम्हारे ही जैसी परिपुर्ण हो तुम्हारे जैसी ही ज्यारवान, बुद्धिवान, विवेकवान और ध्रश्वान कुछ दिन के वाद ऐसे ही हुआ उनकी कि पत्नी गर्वास में गर्वधारन हुआ चारोत तक प्रचार होने लगा कि यह मुनी की पत्नी ने गर्वती हैं तो गर्वती में बहुत परकार की पुजा अर्चन किया जाता है हिंदु धर्मे के अनुसार सुलु संसुकार होते हैं गर्वधारन पुजा जब गर्वधारन पुजा जब भूधारन होती में इस न बजैए उस में अतिक पुजा करने से और जाही की दावन बन सकता है अंकि गैसी करवेदारन होगा बहुत बहुत बरे बरे वित्वानुः को बढ़े बरे प्रुणान रश्यों को बढ़े बरे लोगों को गुछ कर करके शतसष्णश रक्ता यह पुईत्र हौम्याग जाव ध्यान कि तन अन्ने प्रमानों को दान्पुन्य करवाया जिंकी कई साल के बाद यह मतारं वाएं गर्वरु रूप ऑगे को खुशी ऑगा कि तो जिसी होगा तो एक वर बुले हरा हरा देर की जाए तो उसी तरह हुए अर जब फिर उननको एक माईं हर्थु मैना पर फिर मैना पर गर्व सिखकार बदरते जाता है तो वो नीत पर्तिक उसी तरह से संसंग सुनना कथा सुनना चर्चा सुनना सिप पुरान की पात करना तो उसका संतान भी उसी तरह उप्तन हुआ हुआ हम लोग गर्वे होती हैं तो क्या करते हैं चरित्री सो देखते हैं बहुत परकार के फिलमें देखते हैं इसलिए अताहा हम लोग का संतान गलत गलत उत्पन होता है कि परकार से, खेट को ही उधारन लेजे खेत आलों की धान की पटवा की जूट की तयारी करते जिस तर से खेट की चसाहीं होते, जिस तर से वाई होती जिस तर से निराई होती, उस्पी तर से बीच को ढाला जाता है इसी बीट पर उसी तरह से भसल और नयों आजिक अबन और बढनया हो जाता केरे हुआ है तो हमारे वी ये भसल हैं ये तो भसल हमारे ले तो हरोच और सत्य धार के लिए रहकीने भसल इस भसल को ही हम लोग नष्ट करते हैं गलत गलत कामों में गलत गलत द्रिवारों में करते हैं 5 प्रिक्तर व्रकाल थे 8 अचारक ऊंके घर में 10 मा मेहना के वाद में 30 तोटर की प्राप्टी बुलिशंकरवगवारान की क्या प्राप्ट्र की ट्रि तो बहुत बतिये लोग रिशी मुनियों को बुलवा करके उनका नावांकरन किया गया नावांकरन में तो पहले ही तो पता था कि उनका नाम गिरीपती होगा जस्विंग स्रीव संभूने बढा रही गाउजगा में कि उन्हें का नाम रख दिया मुनियने जिहीए पति कि यहीए पति कि यह सारे जगत की इसे सारे सिसार की भराई करने वारा एकिन नारद नहीं जब हाथ हस्तर एक्षा जोतिस देखता है तो लगता इसके अलब आई हो कम मर मर जाएगा एकर वो तपस्य क्या किया था कि मेरी पूत्रे कभी मरे नहीं और शिव का पूजा पाट में और बहुत परिपुन्य हो इकिने इसका माथाई चेकरा गया अधवार ने मुझे ऐसे ब कर सके उनकी जो बेटा तो गिरीपती वो तो बजबन से गर्वों परिसारी सिछा प्राप कर लिया था वह का पिता जी मता जी तुम दोनों चिंतन बहुत है दुखी बहुत है क्या बात है कौन कानी लगा उनके पुत्रे गिरीपती ने जब बारो साल की उमर हो गई तुम वहां सब्सक्राइब, दुखी वहां बात किया है कि बात तो कुछ नहीं है कि तुम्हारा पुमर केवल और पार की कम है तो उसने ने कहा पिता जी कम हुं अम्मर चाहँ है पिता उमर कैसी कि बड़े है जो महाकाल की पुजन हो महाकार की सक्षियों महाकार की दृष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष कि सुना करके नर्वदा ननी के तठकी किनारे में बैर करके कथा सुना कर अस्वरान कर आया तिर्पुण पढ़ाया तब उनको दिख्जू का प्रिट कया कि वैसे वैसे शीव का वजन करना धहने हाथ उपर दहना पर उपर शीव की ध्यान जावर्यार मानष ध्यान बर्षद्यान जावर्यार मानष ध्यान तिनो प्रकार की ध्यान पाने लपा जल्व देर पूठ धूब अगर्वरती चन्नन कुन कुन तिलग गृफपती को ने ऐसे ही दिख्जा दिया आज हम लोग Domot सिंकिे सिश्षे ब़ते हैं बहुत अच्छा लेकिन में हर रोज यही बात करते हैं कि किसी की तुषिकात नहीं परन्तों सिख्छा और दिख्छा और गर्ण के समय ही जब सिफ सिफ से बढ़ते हैं उस समय ही आप अपने नियम और सिष्टा चार से लिजिए तो आपको हमारे देश हमारे समार हमारे घर का बीज अच्छी तरह से अच्छी प्रकार से भक्ति खाना पेना मास मदिरा लसुन प्यार इत्यादि समांगरी को त्याग करके जो हमारे भोजन के लाइक ने हैं उनको छोड़ करके इस तरह से किहपती के जैसी दिख्छा को अगर गर्ण करेंगे तब देखो हमारे फीर सी उमर बढ़ तब भगवान संत ने इच्छा देखर तो चले गया अब तो मंत्र जाब करना आप और हमारे ना काम है तो वहों भी नदी के किनारे पाने लना हिमाले के तर चले गया ध्यान किया से भोके रहकर प्यासा रहकर भगवान सीव की ध्यान में त्रिक्त रहने लगा जब उनकी चारों त्रव उनकी जूतिस्की प्रकास के कारण से ध्यान हुआ तो पूरा जंगल को जनने लगा इंद्रे ने कहा कि मेरे राज में कौन इस प्रकार के तब करने वाला है क्या मेरे राज में तो जुतने के लिए तो तब नहीं करता उनको भरम आ गया इंद्रे को मांचर इस राज में तब कर तक बरम हो जाता है कि हमेरे बराबने इंद्रे ने ऐसे ही चड़े गया इनकी तपस्या को भंग करने के लिए कि अतहां ना हो तो मेरे राज को जीत ले इसी प्रकार से गिर्पती ने पून फिर से तपस्या करने लगा उनको बड़े बड़े जूर की घटना हुई बड़े बड़े संकत आए बड़े बड़े पढ़ान आए से वालों बहुत परकार की चीथ बहुत परकार की प्रतंग साब बड़े बड़े चीजों ने परिछा लिया एक हो शीविना मत्ख इंचालन जब भगवान यमराज ने आया उनका उमर कम था मेरे नाम महाकार जितंद्र अशीव अमर अगर त्रिकम गौरी अधागनी पार्वती के नाम से पुझा करते हैं उनको आयों ही कम होते हैं तो इसकी इच्छावर देते हैं जाए तो इसे नहीं ले जा सकते हैं तब ये देखते रह गया कि अबराज थोड़ा मुर्चित हुई और पुनो भगवान सीव ने और पार्वती ने ऐसे आयू की विट्री दिया कि लिप्रटी का पुनो भी से आयू बढ़ने लगा पुलिशन के भगवान की जैर अर्माँ भगवान सीख के भगवान गुरू के भगवान सिश्यों के इस प्रिकार के जो भक्ति करता है अटल निच्छे और बिस्वास से भगवान आपको कभी न कभी निच्छे पुट्टी कर देता है अगर उस प्रकार से पुट्टी का भी उमर घड़ जाता हम लोग भी क्या करते है कि किसी को रोग होता है ग्रस्त होती बिमार होते हैं अब आज सिख पुरान में लिख दिया है